हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है अपने YouTube channel crazy study by Vishal पे। दोस्तों आज है 1 फरवरी 2022 और 1 फरवरी 2022 को current affairs के जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम वो सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर डिस्कस करेंगे जो 1 फरवरी 2022 को हुए हैं। अगर आप यूपीएससी, एसएससी या आरआरबी, एनटीपीसी, ग्रुप डी या फिर एसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो हर किसी एग्जाम में ये वीडियो कारगर है। ठीक है दोस्तों, अपने आप में ये वीडियो एक पूरी बढ़िया वीडियो रहने वाली है। सारे क्वेश्चन एकदम सिलेक्टेड हैं और एकदम बढ़िया क्वालिटी के हैं। ठीक है, आपको पढ़ के मज़ा आ जाएगा। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी डिटेल में रहने वाली है। ठीक है, ये video detail plus static GK के क्वेश्चन के साथ रहने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो बिना किसी देरी के। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर देना ताकि आने वाली सारी वीडियो सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर देना, लास्ट में अपना फीडबैक देना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और कैसी नहीं। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने आर्थिक समीक्षा 2021-22 संसद में पेश की है? तो अभी आर्थिक समीक्षा 2021-22 निर्मला सीतारमण ने संसद में पेश की है। ठीक है दोस्तों, अब ये आर्थिक समीक्षा, तो ये आर्थिक समीक्षा जो है ये पूरे वर्ष यानी 21-22 से लेके पूरे 12 महीने का लेखा जोखा होता है कि इन 12 महीनों में हमारे देश में क्या हुआ और क्या नहीं हुआ, भारत की जीडीपी कितनी रही और कितनी नहीं रही। ठीक है दोस्तों, ये जो आर्थिक समीक्षा है ये बजट से एक दिन पहले यानी 31 जनवरी को पेश की जाती है। और दोस्तों आज 1 फरवरी है तो आज भारत का बजट पेश किया जाएगा और ये भी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा पेश किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 31 जनवरी 2022 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का अभिभाषण खत्म होने के बाद संसद में आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 यानी इकोनॉमिक सर्वे 2022 पेश किया है। ठीक है, और आर्थिक सर्वेक्षण वित्त मंत्रालय का एक वार्षिक दस्तावेज है जिसमें पिछले 12 महीनों में देश की आर्थिक प्रगति और मुद्दों की समीक्षा की जाती है। ठीक है, आर्थिक समीक्षा में प्रमुख राजकोषीय विकास, व्यापक आर्थिक कारकों, मुद्रास्फीति और अन्य आर्थिक कारकों पर विचार विमर्श किया जाता है। यह दस्तावेज देश की अर्थव्यवस्था पर कृषि, जलवायु परिवर्तन और रोजगार के प्रभाव पर भी प्रकाश डालता है। ठीक है, नेक्स्ट है, पहला आर्थिक सर्वेक्षण 1950 से इक्यावन में पेश किया गया था। हालांकि 1964 तक इसे बजट के साथ प्रस्तुत किया जाता था। ठीक है दोस्तों, तो पहला जो है वो 1950 से इक्यावन के बीच में पेश किया गया था और 1964 तक इसको बजट वाले दिन ही पेश किया गया था, लेकिन 1965 से दोस्तों ये बजट से एक दिन पहले पेश किया जाने लगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद इस आर्थिक समीक्षा में दोस्तों क्या बताया गया है, जो 2021-22 की आर्थिक समीक्षा है उसमें हमारे भारत के बारे में क्या बताया गया है मैं बता देता हूँ। सरकार ने वित्त वर्ष 2022-23 फाइनेंशियल ईयर 2023 में भारतीय अर्थव्यवस्था के आठ से लेकर आठ दशमलव पाँच प्रतिशत की दर से बढ़ने की संभावना जताई है। यानी 2023 में भारत की जीडीपी आठ से लेकर आठ दशमलव पाँच के बीच रह सकती है। ठीक है, चालू वित्त वर्ष 2021-22 फाइनेंशियल ईयर जो कि 2022 था में जीडीपी विकास दर नौ दशमलव दो प्रतिशत रहने का अनुमान है। ठीक है, आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार वित्त वर्ष 25 तक भारत के 5 ट्रिलियन डॉलर के जीडीपी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए भारत को बुनियादी ढांचे पर इस अवधि में लगभग 1.4 ट्रिलियन डॉलर खर्च करने की आवश्यकता है। ठीक है, तो 2025 तक दोस्तों भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था करनी है, जिसमें उसे 1.4 ट्रिलियन डॉलर खर्च करने की जरूरत है। ये आपको याद रखना है दोस्तों, 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था 2025 तक दोस्तों भारत ने ऐलान किया है कि 2025 तक भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो 5 ट्रिलियन डॉलर तक पहुँच जाएगी और ये एग्जाम में आया हुआ है, तो आपको ये इंपॉर्टेंट याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में अनुसूचित जाति उद्यमियों की संख्या सबसे अधिक है? तो दोस्तों अभी एक रिपोर्ट आई है, उसमें महाराष्ट्र राज्य में सबसे ज़्यादा अनुसूचित जाति उद्यमियों की संख्या सबसे अधिक है। अब ये अनुसूचित जाति उद्यमियां क्या है ये मैं बता देता हूँ। इंपॉर्टेंट पॉइंट में दोस्तों, अनुसूचित जातियों के उद्यमियों के स्वामित्व वाले सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों, जिसे दोस्तों micro small and medium enterprises यानी एमएसएमई कहते हैं, ये आपने सुना होगा, की संख्या छियानवे हज़ार आठ सौ पाँच है। उद्यमों के साथ महाराष्ट्र भारत की सूची में सबसे ऊपर है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है, केंद्रीय एमएसएमई मंत्रालय में विकास आयुक्त के कार्यालय द्वारा प्रस्तुत आंकड़ों के अनुसार बयालीस हज़ार नौ सौ सत्तानवे उद्यमों के साथ तमिलनाडु और अड़तीस हज़ार पाँच सौ सत्रह इकाइयों के साथ राजस्थान दूसरे और तीसरे नंबर पर आए हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब बात महाराष्ट्र की है तो महाराष्ट्र की राजधानी होगी दोस्तों मुंबई। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं और यहाँ के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के गवर्नर हैं। दोस्तों टॉप फाइव current affairs देख लेते हैं महाराष्ट्र राज्य के। महाराष्ट्र राज्य के टॉप फाइव करंट अफेयर होते हैं। हाल ही में महाराष्ट्र के बुल्ढाना में एयरटेल ने 21 मेगावाट सौर इकाई शुरू की है, ये आपको देखना है। ठीक है, उसके बाद 1930 के जंगल सत्याग्रह की स्मृति में महाराष्ट्र में एक संग्रहालय बनाया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद कंट्रोल एस में मुंबई में एशिया का सबसे बड़ा गैस इंसुलेटेड सब स्टेशन स्थापित किया है। ठीक है, उसके बाद मुंबई में देश की पहली वाटर टैक्सी सर्विस शुरू की जाएगी। ठीक है, उसके बाद भारत सरकार ने Punjab and Maharashtra cooperative bank limited के unity small finance bank limited के साथ समामेलन को मंजूरी दे दी है। ये वाला आपको याद रखना है, ये आपके एग्जाम में पूछ सकता है क्योंकि एक बैंक का दूसरे बैंक में विलय कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत पर किसने डिजिटल कार्य योजना 2022 का शुभारंभ किया है? तो अभी भारत पर डिजिटल कार्य योजना 2022 का शुभारंभ आसियान ने कर दिया है। ठीक है, यानी आसियान जो है, भारत और आसियान ये दोनों डिजिटल कार्य योजना 2022 लॉन्च कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। भारत और आसियान देशों ने आभासी रूप से आयोजित दूसरी आसियान डिजिटल मंत्रियों की बैठक के दौरान भारत आसियान डिजिटल कार्य योजना 2022 नामक एक कार्य को मंजूरी दे दी है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद भारत और आसियान संयुक्त रूप से चोरी और नकली मोबाइल हैंडसेट के उपयोग और राष्ट्रव्यापी सार्वजनिक इंटरनेट के लिए वाईफाई एक्सेस नेटवर्क इंटरफेस का मुकाबला करने के लिए एक प्रणाली विकसित करने के लिए काम करेंगे। ठीक है, ये काम करने के लिए दोस्तों जो है भारत और आसियान ने हाथ मिलाया है। नेक्स्ट है इसमें अब आसियान की बात है। आसियान की फुल फॉर्म होगी association of South East Asian nation, यानी दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का समूह। ठीक है, इसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में की गई थी। इसका मुख्यालय इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में है, है ना। वर्तमान में इसके अध्यक्ष ली सिन लूंग है, ये आपको याद रखना है। टॉप फाइव करंट अफेयर देख लेते हैं दोस्तों रिसेंट स्कीम की, कि अभी कौन-कौन सी स्कीम आई थी। तो सबसे पहले प्लेटिना फिक्स डिपॉजिट योजना, ये उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने शुरू की है, है ना। आयुष मंत्रालय ने वैश्विक सूर्य नमस्कार कार्यक्रम को लॉन्च किया था। ठीक है, आंध्र प्रदेश में जगन्ना स्मार्ट टाउनशिप योजना ये शुरू की गई है, जो कि ज़मीन से रिलेटेड है। ठीक है, उसके बाद आरपीएफ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने खोए हुए सामान के लिए मिशन अमानत लॉन्च किया था। ठीक है, पंजाब सरकार ने एक मुफ्त इंटरनेट भत्ते योजना को मंजूरी दी है। एक मुफ्त इंटरनेट भत्ता यानी इसमें छात्रों को जो है इंटरनेट के लिए भत्ता दिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने अपने कितने गांव को उत्कृष्टता का गांव बनाने के लिए इजराइल के साथ समझौता किया है? तो अभी भारत सरकार ने अपने 150 गांव को उत्कृष्टता का गांव बनाने के लिए, विलेज ऑफ एक्सीलेंस बनाने के लिए इजराइल के साथ समझौता कर लिया है। ये इंपॉर्टेंट समझौता है, ये आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट में देख लेते हैं, किसानों को कृषि क्षेत्र में नवीनतम तकनीकी अपनाने में मदद करने के लिए भारत सरकार ने 12 राज्यों में 150 उत्कृष्टता के गांव यानी विलेज ऑफ एक्सीलेंस बनाने के लिए इजराइल सरकार के साथ हाथ मिलाया है। ठीक है, कृषि को अधिक लाभदायक व्यवसाय बनाने के लिए इजराइल तकनीकी सहायता और अन्य विशेषज्ञता प्रदान करेगा। ठीक है, तो इजराइल जो है वो कृषि को बेहतर बनाने के लिए तकनीकी सहायता और विशेषज्ञता यानी नॉलेज देगा। उसके बाद सीओई के आसपास स्थित 150 गांवों को उत्कृष्टता के गांव में बदल दिया जाएगा, जिनमें 75 गांवों को भारत की आज़ादी के 75वें वर्ष के उपलक्ष्य में पहले वर्ष लिया जा रहा है।
पहले से ही इजराइल सरकार ने 12 राज्यों में उनतीस उत्कृष्टता केंद्र सीओई स्थापित किए हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब बात इसराइल की है तो इसराइल के राष्ट्रपति इसहाक हरजोगे हैं। इसराइल की राजधानी जेरूसलम है। इसराइल के प्रधानमंत्री नफ्ताली बेनेट हैं और इसराइल की जो मुद्रा है उसका नाम इजरायली शेकल है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने इंडिया आईएनएक्स पर 300 मिलियन फार्मसा बॉन्ड का पहला इशू सूचीबद्ध किया है? तो अभी इंडिया आईएनएक्स, दोस्तों ये जो इंडिया आईएनएक्स है ये एक स्टॉक एक्सचेंज एजेंसी है, यानी जो स्टॉक्स को देखती है। तो अभी इंडिया आईएनएक्स पर 300 मिलियन के फार्मसा बॉन्ड, ठीक है, ये किसने इशू किए हैं? ये एसबीआई बैंक ने इशू किए हैं। तो इसका राइट आंसर बी होगा, एसबीआई बैंक। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। हाल ही में एसबीआई ने दोस्तों जो है ये फार्मसा बॉन्ड जारी किए हैं और इंडिया आईएनएक्स गिफ्ट आईएफएससी पर दोस्तों इन बॉन्ड्स को जारी करके सूचीबद्ध किया है। यानी ये जो इंडिया आईएनएक्स है दोस्तों ये जो है ये सारे शेयर बेचेगी एसबीआई के। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अब एसबीआई की बात है तो एसबीआई की स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई थी। इसका मुख्यालय दोस्तों मुंबई में है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष दिनेश कुमार खारा है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, 27 जनवरी 1921 में शुरू इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना एसबीआई के नाम से वर्ष 1955 में की गई थी। दोस्तों वर्ष 1921 में जो है एक इंपीरियल बैंक शुरू किया गया था जिसको इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से कहा जाता था, लेकिन आगे जाकर इसको बंद कर दिया गया और इसी बैंक को दोस्तों फिर एसबीआई के नाम से 1955 में शुरू किया गया था। तो एक क्वेश्चन बनता है यहाँ से कि एसबीआई किसका स्टार्टअप है? तो एसबीआई जो है ये एक इंपीरियल बैंक की, की रीस्टार्टिंग है, रीस्टार्टिंग ऑफ इंपीरियल बैंक। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। सबसे पहले इंपीरियल बैंक के नाम से एसबीआई खुला था, लेकिन बाद में ये जब चला नहीं तो इसको जो है 1955 में एसबीआई के नाम से दोबारा खोला गया। ठीक है, अब दोस्तों बैंकों की बात है तो बैंकों के लिए एक क्वेश्चन जरूर बनता है कि 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो ये 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण। राष्ट्रीयकरण के पहले चरण में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था और राष्ट्रीयकरण के दूसरे चरण में 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था और ये 15 अप्रैल 1980 को किया गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाले दोस्तों, ये तीनों ही आपको याद रखने हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इकबाल सिंह किंगरा का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों जो इकबाल सिंह किंगरा है वो भारतीय सामाजिक आध्यात्मिक नेता थे, तो अभी इनका निधन हो गया है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फियरलेस गवर्नेंस नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये फियरलेस गवर्नेंस नामक पुस्तक किरण बेदी ने लिखी है। ठीक है, पूर्व आईपीएस और पुडुचेरी के दोस्तों पूर्व उपराज्यपाल ने ये पुस्तक लिखी है, फियरलेस गवर्नेंस किरण बेदी ने। ठीक है दोस्तों, डॉक्टर किरण बेदी द्वारा लिखित फियरलेस गवर्नेंस नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है। वह पुडुचेरी की पूर्व राज्यपाल और आईएएस सेवानिवृत्त है। ठीक है, ये आपको याद रखना है।
अब दोस्तों बुक्स की बात है तो टॉप फाइव current affairs बता देता हूँ, रिसेंट बुक्स और उनके ऑथर की, कि किस किस ने ये लिखी है, ठीक है। सबसे पहली है a little boy of India, ये रास्किन बॉन्ड ने लिखी है। उसके बाद द एंजलिस ऑफ कैलाश, ये शुबिरा प्रसाद ने लिखी है। उसके बाद ऑपरेशन खात्मा, ये आर सी गंजू और अश्विनी कुमार, इन दोनों ने लिखी है। उसके बाद the legend of Birsa Munda, ये लिखी है तुहिन सिन्हा और अंकिता वर्मा ने, ठीक है। फिर इंडोमिटेबल, दोस्तों ये बायोग्राफी है अरुंधति भट्टाचार्य की, ठीक है, ये आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने नासिक और देवास में नई बैंक नोट प्रिंटिंग लाइन स्थापित की है? तो अभी S P M C I L ने ये नासिक और देवास में दो नई बैंक नोट प्रिंटिंग लाइन स्थापित करी है जो बैंक के नोट को प्रिंट करती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं दोस्तों, security printing and minting corporation of India limited, जिसको S P M C I L कहते हैं, ठीक है दोस्तों, ने अपने करेंसी नोट प्रेस नासिक और बैंक नोट प्रेस देवास में नई बैंक नोट प्रिंटिंग लाइन स्थापित कर दी है। दोस्तों जो भारत में नोट प्रिंट होता है वो आरबीआई द्वारा किया जाता है और आरबीआई ने चार राज्यों को ये काम बांट रखा है कि चार राज्यों में ही ये बैंक नोट प्रिंटिंग मशीन लगी हुई है। मैं बता देता हूँ कि कहाँ कहाँ लगी है। सबसे पहला मध्य प्रदेश के देवास में है, महाराष्ट्र के नासिक में है जो कि S P M C I L के द्वारा स्वामित्व वाली है, कर्नाटक राज्य के मैसूर में जो है एक प्रिंटिंग मशीन लगी है और पश्चिम बंगाल के सालबोनी में लगी है। और इसको कौन देखता है? इसको B R B N M P L देखता है। ये जो है ये आर बी आई की एक खुद की कंपनी है, ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। अब दोस्तों S P M C I L तो ये क्या है? ये भारत सरकार के स्वामित्व वाली मिनी रत्न कंपनी है जो मुद्रा और बैंक नोट, सुरक्षा कागज, गैर न्यायिक स्टाम्प पेपर, डाक टिकट, पासपोर्ट, इन सबको दोस्तों ये जो है ये जारी करती है। तो ये आपको याद रखना है। बात S P M C I L की है तो इसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक तृप्ति पात्रा घोष है और इसकी जो स्थापना हुई थी वो 10 फरवरी 2006 को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारत का पहला बुद्धिमान संदेशवाहक पॉप्स लॉन्च किया है? तो अभी पेटीएम मनी ने भारत का पहला बुद्धिमान संदेशवाहक पॉप्स लॉन्च किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट में देखते हैं कि क्या है। पेटीएम मनी ने भारत का पहला बुद्धिमान संदेशवाहक पॉप्स पेश किया है। कंपनी ने पॉप्स लॉन्च किया है जिसके साथ उपयोगकर्ता अपने स्टॉक से संबंधित विशिष्ट जानकारी, अपने पोर्टफोलियो के बारे में विश्लेषण, बाजार समाचार और महत्वपूर्ण बाजार आंदोलनों को एक आसान उपभोग प्रारूप में सभी एक ही स्थान पर प्राप्त हो सकते हैं। ठीक है, उसके बाद पेटीएम की बात है तो पेटीएम मनी के सीईओ वरुण श्रीधर हैं। पेटीएम मनी का मुख्यालय बेंगलुरु में है। पेटीएम मनी की स्थापना 20 सितंबर 2017 में कर दी गई थी, ठीक है, इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टाटा समूह ने एयर इंडिया के एक पुराने कर्ज को चुकाने के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो अभी एयर इंडिया ने एसबीआई, बीओबी और एचडीएफसी यानी उपरोक्त सभी, इन तीनों बैंक के साथ जो है ये समझौता कर लिया है एयर इंडिया के पुराने कर्जे को चुकाने के लिए। अभी भारत सरकार ने एयर इंडिया को पूरी तरह से टाटा समूह को बेच दिया है। इनके बस की और कुछ नहीं है, बाकी सब कुछ बेचे जा रहे हैं, तो अब इसको भी बेच दिया है, धीरे धीरे अपना पद भी बेच देंगे। तो अभी टाटा समूह को एयर इंडिया को बेच दिया है, जिसके लिए टाटा समूह ने एयर इंडिया के कर्ज को चुकाने के लिए इन तीन बैंक के साथ समझौता किया है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। टाटा समूह ने एयर इंडिया के लिए भारतीय state bank, bank of Baroda और एचडीएफसी बैंक को पसंदीदा बैंकरों के रूप में चुना है, ठीक है। टाटा सन्स ने एसबीआई से दस हज़ार करोड़ रुपए और बैंक ऑफ बड़ौदा से पाँच हज़ार करोड़ रुपए का ऋण लिया है। एचडीएफसी बैंक से कर्ज का भी पता नहीं चला है। ऋण अनारक्षित, सुरक्षित और सालाना चार दशमलव दो पाँच प्रतिशत ब्याज दर पर दिया जाएगा, यानी अनारक्षित सिक्योरिटी के साथ और अनसिक्योरिटी के साथ जो है ये ऋण दिया गया है और चार दशमलव दो पाँच प्रतिशत की ब्याज लगाई गई है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको याद रखना है। ठीक है दोस्तों, तो ये थे आज 1 February 2022 के करंट अफेयर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैंने आपको बता दिए हैं। वीडियो में दोस्तों सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए गए थे और एग्जाम ओरिएंटेड लिए गए थे। तो दोस्तों आज की वीडियो को यहीं रोकते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करना और अपना फीडबैक देना। ऐसी वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़ जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।